असलाम अलेकुम सुडेंट्स प्रेविश वीडियो में हमने देखा कि सीकंड लाइन और एवरिज रेट ओफ चेंड का अपसमें क्या रिलेशन होता है तो शौर्ट समरी में मैं दुबारा उतको डिस्क्रस कर लेता हूं कि मैंने बताया था कि आपके पास अगर आपके कोई मैं गिए फंक्षण के उपर कर रहे हैं लेट से पी रने इस प्वन इस प्वैन करों कि आंप सिंपल क्या करें कि आप पीन्त से स्टेट लाइं कर कर ले तो वो क्या बंदेंगी एक से लेंगे कि इसमें बदाया था कि क्यों से निए प्टाया था कि पॉइंट वही होंगे जो सेंद लें प्रेंगे इनके स्टार्टिंग पॉइंडिंग पॉइंट वो सेम होगा इन्हीं दो पॉइंट को मिला आगे जो हमने सिकन लेंड बनाई थी उन्हीं दो पॉइंट के बीट्वीन हम एफी दोड़ चेंज कर सकते थे यह हमें डिसक्स की थी फामुला यह था मैं आपस डल्टा वाइब एक्स और यह हम फामुला यह भी आ गया है इसको हम इसना से भी लिखा सब दोनों फामुला हम डिसक्स कर चुके हैं तो अब इसकी प्रैक्टिस के लिए हम अगर जाएंगे तो उम्हारे पास यह है लेट्स से एवरी डाट अफ चेंज यह सिंपल गोई समरी है दर एवरी इसकी डेट अफ चेंज और वाई इसकोल टो एफ अफ एक्स यह डिया जो एक्स आफ फांक्ष्ण विट रिस्पेक्ट टु एक्स ओवर डा इंटर्वल एक्स नौट एक्स फ़ांट इस डिफानिस डिफान आज कि उब्राद एक्स नॉट एक्स नौट जो बिसिकरी स्टा पर जो में मिल देगा उनके बीटमें हम सीकल नाइं ड्रा करेंगे और यह एवरीज डिट उसके हम फार्मूला यूज कर देंगे जो कि मैं पर एक्स नाट ओवर एक्स नाट उसको इस तरह से भी लिख सकते हैं इस फार्मूला का हम यूज करेंगे तो प्रैक्टिस हम इस देट ओफ चेंज ओफ वाई एक्सके प्लस वन ओवर दा इंटर्वल थ्री तो फाइव एंड इंटर्प्रेटिट के एक फंक्शन है जो कर्फ बनाएगा और आपको पता है कि यह क्या बनाएगा अपवर्ड पैराबोला बनाएगा और इस पैराबोला के ऊपर हमने एक यह इंटर्वल गीवन होगा आपको सेकेंड लाइन के यह यह एवरी डेट ओफ चेंड के लिए क्योंके एविज लेना जो कोई ने को क्लियर ली दो दिस्टिंक्ट पॉइंट सा आपको गीवन हुआ करेंगे यह आपको एक्स नॉट होगा और आगे वाला हमारे पर से जो फाइव एक्स पॉण होगा यह इनके थ्री फो स्टाइटिंग पॉइंट फाइव एंडिंग पॉइंट इनके बिट्मीन आपने एवरीज देटों को चेंड फाइन फाइन एउट करना है तो रिलेशन सेम हुई है यह हमारे पर फामुला था एवरी डेट फाइन का जैसे ह हमने स्लोफ की थे वैसे ही सेम वही चीज़ है हमने और फाइट फाइन फाइट फाइन फाइस नॉट हमें वैल्यू सचाइए एक्स नॉट अ पैस नॉट आको गिवने की से पर्टिकुलर्स इंटर्वा के अंदर इंदर आपने पूट करेंगे यह वह लिग्क्शन इंटर तो जहाँ जहाँ पर x है वहाँ वहाँ पर पहले आप x naught की जो वैलिव पूट कर दें जो किया थी महारे पर 3 तो हमारे पर हमने f of 3 फाइंड करना है तो जहाँ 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 पर x है वहाँ पर 3 फूट होड़ेगा तो 3 का स्केयर 3 स्केयर प्लस 1 तो मैं पर 10 आगया उसके बाद हमने 5 के लिए फाइंड करना था f of x1 जानी के लिए f of x1 के लिए क्या करेंगी यह पर 5 mean f of x1 f of x1 is equal to f of 5 तो फंक्षन में जहाँ जहाँ पर x है वहाँ पर 5 पूट किया तो स्केयर पर समाँ तो मैं रपास है तीनों रपास मैं रपास आगी थोड़ी दोनों रपास आगी f of x not की भी और f of x1 की भी तो वह जब इस फार्मले में पूट कर दें यह मैं रपास आगा उसका आजेगा जब आजेगा जब आजेगा तो इसको अब आपने average rate of change में interpret करना है कि यह होता कि इसको आप में लिखना है तो वह है क्या तो वह जब 8 लिखा तो हम denominator में क्या आएगा by default 1 आजेगा इसको हम 8 को 8 by 1 भी लिख सकते हैं जब 8 by 1 है तो हमें जो average rate of change है वह हम बेसिकल हमें लिख देंगे कि here y increasing increases averagely जैनकि average increase हो रहा है 8 units क्योंकि उपर बाज़े numerator है वो y में increase बता रहा होता है तो नीचे वाला x के change बता रहा होता है तो इसमें simple वड़े हम क्या बताएं कि when x changes to 1 unit क्योंकि denominator में क्या 1 है तो when x changes increases to क्योंकि हम आपको एक सी बताई थी क्योंकि जब भी slope इस बताई प्रिएंगे तो हम x के increasing behavior के साब यह देखेंगे कि y का behavior क्या है के change in y with respect to x इस में x के 1 unit को representat 1 यह लुकि एक्स में 1 unit increase होने से y क्या और हो रहा है 8 unit increase हो रहा है क्योंकर y क्या positive है तो दोनों positive हैं तो x के increase होने से y क्या हो रहा है हमारे पास भी 8 unit increases रहा हुँद यह चीजज़ हमें यहां पर लिख दी कि interval 3 से 5 तक हमारे पास x के जो interval 3 से लेके 5 तक उसमें अगर x 1 unit change हो तो y क्या होता है 8 unit हमारे पास change होगा तो यह आपने उसको statement में इसना से आपको ने लिख देना है तो यह change क्या होगा average date of change होगा next example 2 करते है तो I hope so उससे आपकर यह topic clear होड़े है करें कि how to find average date of change तो example 2 है यह cubic function है curve बनेगी और negative sign के साथ है तो यह interval लिया हमने minus 2 से 1 तो x node क्या ले लिए यहां से minus 2 ले लिए और x1 क्या ले लिए हमने 1 ले लिए यह मैं आप value आगी उसके corresponding आपने f of x naught और f of x 1 की values हम लोग ने find कर लिए इस function के अंदर put करके जहां जहां पर x है पहले वहां पर minus 2 put करें तो यह value तो आदेगी x node की फिर जहां जहां पर x है वहां पर 1 put कर देंगे तो f of 1 की value आदेगी वो आप इस formula ने put करेंगे तो answer क्या मिल रहा है इसका minus 3 मिल रहा है अब इसको interpret करना आपने क्या बताया था कि इसको 8 को लिखा था 8 by 1 जो जो डिमिटर में कुछ भी ना हो तो वो 1 consider किया जाता इसमें में डिमिटर में कुछ भी नहीं तो वो क्या होगा 1 consider होगा तो interpret किस्था ना करेंगे every rate of chain को कि as x increases to 1 unit then y decreases to 3 units negative sign यह बताया कि लिए कि आपको कि y increase हो रहा है यह decrease हो रहा है अगर य माइनस में आ जाएगा स्लोप यह आपको माइनस में आंसर मिल रहा है तो इसमें क्या पता हैं कि x के 1 unit increase होने से y 3 units decrease हो रहा है averagely तो यह माइन पर discussion होगी तो इसको इस तना से भी मैंने लिख्या कि इसके अगर आपको यह ऐसी slope आरे over में आ दे तो हमें 2 example के इस सब में over में 1 आ रहा था लेकर अगर आपको श्रोप का answer 4 by 3 यह minus 2 by 5 इस तना से रहा है तो आप इसको कैसे interpret करेंगे average rate of change को यह आपने क्या बताना कि as x increases to 3 units y increases to 4 units averagely तो को positive science था तो x के increase होने से y पे increase होने से तो denominator जो बताता है वो x का increase बताता है और numerator जो होता है y का increase तो इस ही वाजा कि हमने x के 3 units increase होने से y को हमने averagely 4 units increase कर दिया next example में देखें ऐहमें देखें कि दो माइनos 2 x 5 है जब माइनos 2 x 5 है तो वो हमें क्या बता देना कि इसमें x के 5 unit increase होने से y जो है वो minus 2 unit do not degree decrease होगा, 5 unit x increase होने से 2 unit से y decrease होगा due to minus sign तो averigely decrease होगा कि उसको आप discussion थी average rate of change के बारे में तो उसके बाद next हम continue करेंगे वीडियो तो till now I will thank you, second के बाद हम tangent line के में move करेंगे तो next video देखेगा इसके लिए tangent line के बारे में tangent line को हम किस सरह से final करते हैं अल्ला आफीस